अभी तपाटी शिडू हुई है खट अंगूर की कहाणी episode 60ारात का आपका सुवागत है जो लोग जानते हैं जो लोग नहीं जानते हैं और जो लोग जानने और नजाने की बीच में आते हैं उननाम और मैं आहूंगा इस छोटे सेप्रेक के बाद आई एक आपना स्वावित है शुरू करेंगे आज की कहानी लोंडे की कहानी और कहानी शिरू गती है इस जंगल में और जंगल में एक बहुत भयात बहुत भायंकर लोंडी रहता है और उस लोंडी को बहुत बहुत प्याग हो जाता है अंगूर से लोंगूर से नहीं जंगल में जाकर ठूँटा है ठूँटा है पर कुछ नहीं मिलता रहे उसको उसी टाइम पर वह एक जाड पर आके देख लेता है कि एक बड़ा सा चार्ड है उसमें अंगूर वह देख लेता है उसको पहाँ शुरू करेंगे बैटिंग आज तो आज का खाने का इंतिजाम त तीस बार सुचा रहे यह आए अंगूर बहुत उंचाई पर है इसको कह से पहुंचू में तो जाता है पूरे अंगूरों का फार्म लेता है उस जंगल पार्ट में उसी भाग में जाकर वह सबी अंगूर के जाड़ों को कूद घूद कर देखता है कि अंगूर मिलता है या एक पीस तीस अंगूर के पेड़ों पर जाकर बहुत कोशिश करता है और अंत में वो बोल देता है कि ना ना यह तुमसे ना हो पाएगा यह अंगूर तो नहीं आएंगे और अंगूर आने से यह तो खटे रहेंगे तो कुछ फाइदा ही नहीं है यह अंगूर यह मुझे स बड़ियों को यह बोलके रफा रफा हो जाता है इससे क्या होता है कहानी पर इससे क्या सीत्मिती है कहानी होता है देखें गुलाब का जो पौधा रहता है उसी पौधे में एक पता जो है जिससे पौधा बढ़ता है उस पौधे में हर एक पता जो निकलता है उसी पत्ते स उसी पत्तों से गुलाब का फूल बनता है और उसी पत्ते से पत्ते भी बनता है तो एक ही पत्ता या थौन होता है या गुलाब का फूल होता है या पत्ता ही रह जाता है आपकी जिन्दगी में मुझे लगता है कि आपको पत्ते की जगा गुलाब का फूल बनना है यह लुम अर आको भी बताता है पर मैं तो गुलाब का फूल बना चाहता हूँ। और आपको भी विश्वास दिलागना चाहता हूं कि पतों से आप गुलाब का फूल भी बन सकते हैं। यही थी खटे अंगुरों की कहानी, सच हमेशा खटा होता है, कड़वा होता है। पर वो खटाजगी में और खडवेपन का जो मजा है वो मिठाजगी में नहीं रहता है So इसी समय पर मैं आओंगा आपको नेक्स एपिसोड में एक नहीं कहानी लेकर इंग्लिश में एक इंग्लिश टेल लेकर आओंगा मैं और पाड़ी तो अभी बागी है मिलूंगा मैं अग्ले एक इसोड में अडल देन अभी तो पाड़ी शिरू हुवीड है